ओके, सो आज हम जो है प्रोटोकॉल्स के बारे में अंडरस्टैंड करेंगे। तो सबसे पहले हम कुछ एप्लीकेशन लेयर के प्रोटोकॉल्स के बारे में बात कर लेते हैं। और बेसिकली इसमें से कुछ ही प्रोटोकॉल्स ऐसे हैं जो आपको हमेशा अच्छे से यूज करने हैं, but being a network engineer but आपको इंफॉर्मेशन बहुत सारे प्रोटोकॉल्स की होनी चाहिए कि कौन सा सिक्योर है और कौन सा नहीं सिक्योर है और कौन से पोर्ट्स का जो है इस्तेमाल किया जाता है। तो पहले हम बात करते हैं वेब सर्विसेज। हमारे पास वेब, जब भी हम ब्राउजर के थ्रू कुछ भी ब्राउजिंग करते हैं तो हमारे पास में दो तरह के जो है प्रोटोकॉल्स इस्तेमाल होते हैं, एचटीटीपी और एचटीटीपीएस। कौन सा सिक्योर है आपको क्या लगता है?
H T T P S.
HTTP secure नहीं है, है ना। ये इस, इसका फुल फॉर्म तो हाइपरटेक्स्ट प्रोटोकॉल है और दूसरे का hypertext protocol
secure.
Secure, that's true. Please जिनके बैकग्राउंड में नॉइस है, विशाल आपके बैकग्राउंड में नॉइस है, प्लीज अपना माइक म्यूट रखें, रिकॉर्डिंग्स हो रही हैं, please.
हाँ सर।
Hope you understand, thank you. So guys यहाँ पे जो है ये एचटीटीपीएस पे ही आज की डेट में जितनी मैक्सिमम वेबसाइट्स काम करती हैं वो एचटीटीपीएस पे ही काम करती हैं, राइट। और कैसे आइडेंटिफाई होता है एचटीटीपीएस का इस्तेमाल हो रहा है, कोई आइडिया है किसी को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे?
ऊपर ग्रीन में आता है वो।
वो ग्रीन ग्रीन लॉक लॉक।
ग्रीन में आता है और यहाँ पे एक, एक लॉक लग के आता है, राइट, इस तरह का लॉक लग के आता है। तो which means कि वो हमारा कौन से प्रोटोकॉल पे ट्रांसमिशन हो रहा है, एचटीटीपीएस पे हो रहा है। अगर कोई भी वेबसाइट जो है हमारे एचटीटीपी पे ओपन हो रही है तो वो आपकी not secure, पहली बात तो वो लॉक नहीं आता लग के और वहां पे लिख के भी आ जाता है not secure, ठीक है ना। तो ऐसी वेबसाइट को हमने बिल्कुल भी यूज नहीं करना जो एचटीटीपीएस पे ना काम करे, है ना। तो अब ये एक चीज और ध्यान रखनी है, इस चीज का बहुत ही इंपॉर्टेंटली, खास ध्यान रखना होता है। जब भी हम फायरवॉल्स के साथ में काम करते हैं, I am sure आप लोग नेटवर्क इंजीनियर बनने वाले हैं या काम कर रहे होंगे, अपना नॉलेज एनहांस कर रहे हैं, I am sure आप लोगों को फायरवॉल्स को भी कॉन्फ़िगर, मॉनिटर और मैनेज करने का जो है ट्रबल शूट करने का मौका जरूर मिलेगा। तो ऐसे में आपको जब भी हम फायरवॉल्स के साथ में काम करते हैं तो क्या लगता है आपको एचटीटीपी का जो ट्रैफिक है वो आपके नेटवर्क में आने देना चाहिए, यस और नो? आने देना चाहिए एचटीटीपी का आपका जो डेटा है?
हाँ सर, आने देना तो पड़ेगा ना।
नहीं, इसको नहीं आने देना है, एचटीटीपीएस को आने देना है।
ओके। ओके ओके।
क्योंकि अगर इन वो जो वेबसाइट सिक्योर ही नहीं है, अगर वो आपके नेटवर्क में आएँगी तो डेफिनेटली कोई ना कोई हैकर उनके थ्रू अपने आपके नेटवर्क के अंदर कुछ भी आ, वायरस वगैरह अटैक कर सकता है, डीडॉस अटैक्स वगैरह हो सकते हैं। तो ऐसी वेबसाइट्स को हमने आने नहीं देना, ऐसा ट्रैफिक हमारे पास में अलाउड नहीं होना चाहिए। सो बेसिकली एचटीटीपी को हमने ब्लॉक करके रखना है, राइट, सो that कि सिक्योर कम्युनिकेशन वाली वेबसाइट्स ही हमारे पास आ सके। अब इनको ब्लॉक करोगे कैसे? पहली बात, फायरवॉल्स के अंदर अगर ग्राफिकल इंटरफेस पे जा रहे हो तो डेफिनेटली वहां पे आपको HTTP, HTTPS देखने को मिल जाएगा। इन अदर वे आप इनके पोर्ट नंबर्स को ब्लॉक कर सकते हो, राइट।
ओके।
HTTP जो है वो पोर्ट नंबर 80 को इस्तेमाल करता है, वेर इन HTTPS जो है वो 443 को इस्तेमाल करता है। तो अगर आप पोर्ट नंबर 80 ब्लॉक कर दोगे तो डेफिनेटली आपका HTTP block हो जाएगा, लाइक that.
हम्म।
अगर फाइल सर्विसेज की बात करें तो हमारे पास दो तरह की फाइल सर्विसेज होती हैं जो जिसके जरिए हम क्या करते हैं, डेटा को अपलोड और डाउनलोड करते हैं कहीं से भी, FTP और TFTP। इन दोनों में से क्या लगता है कौन सी सिक्योर है? FTP secure है या TFTP secure है?
TFTP.
TFTP.
सभी लोग एग्री हैं? यस, से यस और नो?
हाँ सर, नो डाउट।
नो डाउट कि TFTP secure लग रहा है, है ना?
हम्म।
तो लेकिन ये आपका अनसिक्योर है, FTP secure है, है ना?
ओके। हम्म।
अभी इसके पीछे रीजन है क्योंकि FTP जो है ये एडवांस प्रोटोकॉल है। सबसे पहले TFTP बनाया गया था और इसके डिजाइन करने का TFTP को not secure होने के पीछे एक सिंपल सा रीजन है। अभी आग, आगे चल के जब हम प्रैक्टिकल्स करेंगे, राइट, जब हम आ, किसी भी राउटर के अंदर से OS को डाउनलोड या अपलोड करेंगे तो वहां पे हम TFTP का इस्तेमाल करेंगे। सो बेसिकली ये आपके पास में राउटर है और ये आपने डायरेक्ट अपने पीसी के साथ में इसका OS वगैरह, ISO image वगैरह अपलोड या अपग्रेड करनी है तो हम क्या कर रहे हैं, डायरेक्ट कनेक्टिविटी कर रहे हैं, लैपटॉप से या कंप्यूटर से डायरेक्ट कनेक्टिविटी कर रहे हैं। अब यहाँ पे इन दोनों डिवाइसेस के बीच में किसी थर्ड पार्ट पर्सन का तो इंटरफेरेंस ही नहीं है, तो क्या लगता है आपको यहाँ पे कोई रिक्वायरमेंट है सिक्योर बनाने की इसको?
No sir.
कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो इसीलिए जब भी हम डिवाइस को डायरेक्टली इसमें इस्तेमाल करते हैं तो हम क्या करते हैं, जो आगे मैं बताऊंगा अभी प्रैक्टिकल करके, तो डेफिनेटली उसके लिए हम क्या करते हैं, TFTP का इस्तेमाल करते हैं। बट FTP एक ऐसी लोकेशन होती है जहां से हम अपने लोकल एरिया नेटवर्क से भी एक्सेस कर सकते हैं सिक्योरली आपके सर्वर के थ्रू, प्लस हम वैन से भी एक्सेस कर सकते हैं उसको। अगर हमारे पास पब्लिक आईपी एड्रेस है हमारे FTP server का तो हम वैन से भी एक्सेस कर सकते हैं। I am sure आप में से बहुत लोग होंगे जिन्होंने गूगल ड्राइव इस्तेमाल किया है। कोई करता है गूगल ड्राइव या ड्रॉप बॉक्स या इस तरह का कोई इस्तेमाल
Yes sir.
Yes sir.
किया है? तो बेसिकली वो आप कौन से प्रोटोकॉल का इस्तेमाल कर रहे हो?
Yes.
FTP.
FTP।
FTP.
FT.
ठीक है जी। तो एफटीपी सिक्योर है, टीएफटीपी नाम के ऊपर नहीं जाना है, टीएफटीपी आपका अनसिक्योर है और उसका रीजन है ये डायरेक्ट कनेक्टिविटी के अंदर हम इस्तेमाल करते हैं, ना कि किसी नेटवर्क के थ्रू। ईमेल सर्विसेज में हमारे पास तीन प्रोटोकॉल्स हैं, SMTP, POP3 and IMAP. SMTP क्या करता है, किसी को आइडिया है? नाम तो फुल फॉर्म तो लिखा हुआ है यहाँ पे, simple mail transfer protocol.
Outgoing के लिए, सेंडिंग के लिए,
आउटगोइंग के लिए, सेंड करने के लिए, एक सर्वर से दूसरे सर्वर पे जब हम ईमेल सेंड करते हैं, जैसे आप मुझे ईमेल सेंड करोगे तो आपके सर्वर पे मेरे सर्वर तक डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल काम करेगा? एसएमटीपी। और एसएमटीपी जो है वो बाय डिफॉल्ट आपका 25 पोर्ट को इस्तेमाल करता है, बट डिपेंड करता है जिनके बैकग्राउंड में नॉइस है प्लीज गाइज म्यूट कर लें। सो, अब यहाँ पे जो है बाय डिफॉल्ट ये 25 करता है, लेकिन इन अदर वे बहुत सारे ऐसे, जैसे अगर मैं खुद का मेल सर्वर बनाता हूँ तो मैं एसएमटीपी के लिए क्या कर सकता हूँ, कोई डिफरेंट जो पोर्ट नंबर है वो भी इस्तेमाल कर सकता हूँ, ठीक है ना, वो भी कस्टमाइजेशन किया जा सकता है। लेकिन जो ओपन टू पब्लिक सर्वर्स होते हैं उनमें बाय डिफॉल्ट आपका 25 पोर्ट नंबर है एसएमटीपी के लिए अलॉटेड है। POP3 post office protocol version 3, इसका क्या यूज होता है? हाँ जी, किसी ने कभी यूज किया हो पॉप थ्री
मेल रिसीविंग के लिए?
रिसीविंग करने के लिए? बट रिसीव तो आई मैप भी करके दे देता है, तो पॉप थ्री क्या करता है स्पेशल जो आई मैप में नहीं होता है?
वो नहीं आइडिया सर।
सो बेसिकली अब ये आपका सर्वर है, इसके ऊपर में क्या है आपके, इस पे आपका मेल पड़े हैं, ये आपका से फॉर एग्जांपल ईमेल सर्वर है, कोई भी ईमेल सर्वर आपका कंपनी का पर्सनल हो सकता है, जीमेल हो सकता है, कोई भी हो सकता है। अब मेल आपके पास में कहाँ पर आके, जहाँ से भी मेल आ रहे हैं आकर कहाँ पे आपके पास में स्टोर हो रहे हैं, सर्वर पे। अब आप क्या करना चाहते हो, आपके पास में या सिस्टम है या फिर आपके पास में मोबाइल है, राइट। दोनों ही कंडीशन के अंदर हम क्या करना चाहते हैं, इससे डाउनलोड करना चाहते हैं लोकल ड्राइव पे, चाहे वो पीसी है चाहे वो हमारा मोबाइल है, दोनों ही कंडीशन में हम क्या करना चाहते हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं। अगर हमें डाउनलोड करने हैं तो हो सकता है कि वो हम कॉपी उसकी डाउनलोड करें, हो सकता है कि हम पूरा प्योर ओरिजिनल ईमेल डाउनलोड कर लें। दोनों ही कंडीशन में जब हम कोई भी सर्वर पे पड़ा हुआ ईमेल को अपने लोकल ड्राइव के अंदर जो है डाउनलोड करने के लिए जो अगर चाहते हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं, इन that case हमें यहाँ पे कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा पॉप थ्री।
सो पॉप थ्री जो है ये आपके लोकल में डाउनलोड करने का सिर्फ एक बेनिफिट होता है इसके, इसलिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि आज की डेट में तो चलो ठीक है इंटरनेट बहुत इजीली अवेलेबल है, लेकिन कुछ समय अगर पहले की बातें करें, राइट, 2008, 9, 10 के आसपास की बात करें, तब इंटरनेट की बड़ी इश्यूज थे इंडिया के अंदर, राइट। आज भी बहुत सारी कंट्रीज है जहां पे इश्यूज है। तो बेसिकली वहां पे इंटरनेट कंटिन्यू जो है अवेलेबल नहीं हो पाता है। तो ऐसे में क्या किया जाता है, पॉप थ्री कॉन्फ़िगर करा जाता है ताकि ईमेल वहां से डाउनलोड कर लिए जाए। अब डाउनलोड करने के बाद में वो आपके ऑफलाइन पे आ गए, आपके लोकल ड्राइव में आ गए, तो आप उसमें से ईमेल चेक कर सकते हो, उसका रिप्लाई रेडी कर सकते हो। रिप्लाई रेडी हो जाए फिर इंटरनेट कनेक्ट करो और सारे ईमेल एसएमटीपी प्रोटोकॉल के जरिए आउट हो गए। ठीक है, अगर आपको आज की डेट की अगर हम बात करें, आई मैप जो है हम अपने मोबाइल्स के अंदर जनरली हम क्या करते हैं, आई मैप का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि आई मैप क्या करता है, इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल है। जैसा इसका नाम है इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल, मतलब जब इंटरनेट अवेलेबल होगा तभी हम मैसेज को एक्सेस कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे मोबाइल पे अगर मैंने मेरा कॉन्फ़िगर किया हुआ है तो अगर इंटरनेट होगा तो मेरे ये ईमेल मेरे को दिखाई देंगे, और अगर इंटरनेट मैं बंद कर दूं तो मेरे ईमेल भले कॉन्फ़िगर किया हुआ है बट जो ईमेल्स मुझे दिख रहे थे वो दिखने बंद हो जाएंगे, ना तो मैं देख पाऊंगा ना ही मैं उनका रिप्लाई रेडी कर पाऊंगा इन केस ऑफ आई मैप, क्योंकि ये ऑटोमेटिकली सिंकिंग, एक उसका जो मिरर कॉपी रेडी करता है, यहाँ पे मिररिंग करता है सिंकिंग करते वक्त, तो बस आपको मिरर कॉपी यहाँ पे दिखाई देती है, जिसकी वजह से हमें वो ईमेल्स ओपन करके देख के और रिप्लाई करते हैं। बेसिकली वो डायरेक्टली हम क्या कर रहे हैं, जो भी ईमेल सेंड भी कर रहे हैं वो हमारे लोकल ड्राइव में स्टोर नहीं हो रहा, वो कहाँ पे हो रहा है, डायरेक्टली सर्वर पे ही स्टोर हो रहा है। तो इस तरह की जो कंडीशन है, अगर आपको डाउनलोड करने हैं तो आप पॉप थ्री कॉन्फ़िगर करें, अगर आपको जो है डाउनलोड नहीं करने हैं तो यू कैन कॉन्फ़िगर आई मैप। ठीक है जी। अभी टेलनेट और एसएसएच ये बड़े इंपॉर्टेंट है। टेलनेट और एसएसएच सिक्योर कौन सा है? डेफिनेटली यहाँ पे सिक्योर वर्ड दिख रहा है हमें, एसएसएच जो है वो सिक्योर है। तो कहां पर हमें टेलनेट करना चाहिए और कहां पे एसएसएच को करना चाहिए? से फॉर एग्जांपल आप एक कंपनी में काम कर रहे हैं और ये कंपनी का नाम है लेट्स एज्यूम दैट एबीसी, और ये कंपनी है कहां पे, लेट्स एज्यूम कि ये मुंबई के अंदर कंपनी है, और यहाँ पे आपके पास में एक राउटर है और आप इस कंपनी के नेटवर्क इंजीनियर हो, बट अभी आपको छुट्टी लेके घर पे आना पड़ा, आप कहाँ पे हो आ गए, आपका घर जो है वो है दिल्ली के अंदर, आप दिल्ली में आ गए। अब आपको आपकी टीम ने आ, कुछ कॉल करके बताया कि आपके इस राउटर के अंदर कुछ अपडेट करना है, तो अपडेट करना है तो क्या होगा, हमें राउटर का एक्सेस चाहिए होगा। अब राउटर का Access करने, हाँ यस, रिमोटली एक्सेस करना पड़ेगा हमें उसको।
Remote access.
रिमोटली एक्सेस करने के लिए हमें एक अपना कंप्यूटर चाहिए जो एक किससे कनेक्टेड होना चाहिए, इंटरनेट से, आईएसपी नेटवर्क से कनेक्टेड होना चाहिए। और आईएसपी नेटवर्क डेफिनेटली हमारी कंपनी में भी कनेक्टेड है। अब अगर मैं यहाँ से टेलनेट करता हूँ, अगर मैं यहाँ से टेलनेट करता हूँ तो क्या लगता है आपको, ये सिक्योर कम्युनिकेशन होगा कि नॉन सिक्योर होगा? नॉन सिक्योर होगा, है ना।
नॉन सिक्योर होगा।
अगर ऐसे में मान लो आपने अपनी कंपनी के अंदर तो बहुत अच्छा सिक्योर नेटवर्क इंप्लीमेंट करके रखा है, ठीक है, लेकिन आपने क्या करा, ये एक गलती कर दी, आपने थर्ड पार्टी नेटवर्क यानी कि आईएसपी नेटवर्क के थ्रू आपने अपना डिवाइस, जो मेन डिवाइस है उसको एक्सेस रिमोटली करके आपने उसमें काम किया। अब माइट भी ऐसा हमेशा नहीं हो सकता, लेकिन माइट भी, क्योंकि हैकर्स हमेशा ऐसी चीजों का ध्यान रखते ही रखते हैं, अगर कहीं ना कहीं आपका कोई डेटा ट्रांसमिशन, क्योंकि जब टेलनेट होता है तो टेलनेट क्या करता है, डेटा जो भी ट्रैवल करता है वो किसमें करता है, प्लेन टेक्स्ट के अंदर ट्रांसमिट करता है। प्लेन टेक्स्ट कहने का मतलब है यूजर रीडेबल। अब मैं यहाँ पे से फॉर एग्जांपल मेरा यूजर नेम क्या है, एबीसी, तो मेरा ये नेटवर्क पे एबीसी ही as it is plain text जाएगा। तो हैकर अगर मेरा डेटा कैप्चर कर रहा है तो उसको बहुत आसानी हो जाएगी एबीसी को देखने में, क्योंकि आपने खुद ही दे दिया उसको पूरा मौका, है ना। ये अब मैं आपको प्रैक्टिकल भी कैप्चर करके भी टेलनेट से रिमोटली एक्सेस करके पूरा कैप्चर करके भी हम लोग आगे प्रैक्टिकल्स में देखेंगे, सो that कि आपको पूरा फुल कॉन्फिडेंस हो जाए कि जो हम बोल रहे हैं वो एग्जैक्टली वैसा ही है, और हैकर्स कैसे कैप्चर करते हैं वो भी मैं आपको दिखा दूँगा। अब इसमें यूजर आईडी डाल दिया, मान लो आपने यूजर आईडी पासवर्ड क्या डाल दिया, एक्स वाई जेड आपका पासवर्ड था, ये as it is password hacker के पास चला जाएगा। अब आपने तो अपना काम करके क्या कर दिया, खत्म कर लिया, डिस्कनेक्ट कर दिया, बट you hacker के पास में क्या चला गया, आपका यूजर आईडी पासवर्ड। अब बताओ कि अगर आप हैकर के पास में यूजर आईडी पासवर्ड चला गया है तो आपका नेटवर्क सिक्योर कितना भी आपने फायरवॉल लगा रखा हो तो कोई बेनिफिट रहेगा उसका?
नहीं।
अब तो आपने खुद ही उसको चाबी दे दी पूरी, है ना। तो अब वो आप आसानी से आपके नेटवर्क के अंदर जो चाहे वो कर सकता है। तो इसलिए टेलनेट का अगर इस्तेमाल करना है, पहली बात तो ये रिकमेंड किया जाता है आज की डेट में, क्योंकि आज की डेट में इसलिए रिकमेंडेशन इसकी ज्यादा दी जाती है क्योंकि कोई भी ऐसा नेटवर्क नहीं होता जिसमें इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं होती है। तो इसलिए टेलनेट जो है आपको सिर्फ और सिर्फ लोकल एरिया नेटवर्क में ही यूज करना है, अगर कभी यूज करना पड़े तो।
राइट। लेकिन रिकमेंडेड क्या है कि आप लोकल एरिया नेटवर्क में भी इसका इस्तेमाल मत करो, क्योंकि इंटरनेट आपका लोकल एरिया नेटवर्क किससे कनेक्टेड है? इंटरनेट से। तो अगर आपका नेटवर्क आपको नहीं पता, क्योंकि बीइंग अ ह्यूमन हमें नहीं पता, राइट, भले फायरवॉल्स लगे होते हैं, लाइसेंस एंटीवायरस वगैरह लगे होते हैं, इवन दो रैंसमवेयर अटैक्स हो जाते हैं, राइट, गूगल जैसी कंपनीज के अंदर जो है अटैक हो जाते हैं। सो, इसीलिए हमें ये जो है इस चीज का खास ध्यान रखना है कि टेलनेट को हम ना ही इस्तेमाल करें। करना है तो एसएसएच का इस्तेमाल करना है, क्योंकि एसएसएच क्या करता है, ये आपके सिस्टम और रिमोट डिवाइस के बीच में एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जनरेट करता है। एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जनरेट करता है, वो दोनों के पास ही होता है। अगर इनकेस बीच में हैकर कैप्चर करने की कोशिश करता भी है तो डेटा ऐसा नहीं कि वो कैप्चर नहीं कर सकता, कर सकता है कैप्चर, बट वो उस डेटा को डिकोड नहीं कर पाएगा, क्योंकि एसएसएच क्या करता है, पब्लिक की के द्वारा, यहाँ पे जो की इस्तेमाल की जाती है डेटा को एनकोड करने के लिए उसको बोलते हैं पब्लिक की। और पब्लिक की के इस्तेमाल से जब कोई भी डेटा एनक्रिप्ट होता है तो सिर्फ वो दो ही डिवाइस होते हैं जो डायरेक्टली आपस में उस वक्त कनेक्टेड है, वो दोनों ही डिवाइसेस के पास में उसका डिकोड की होती है, क्योंकि ये डायनेमिक ऑटोमेटिकली अपडेट होती है। अगर बीच में हैकर जो है उसको कैप्चर कर भी लेता है तो वो डिकोड नहीं कर पाएगा, और इनकेस वो डिकोड करने की कोशिश करेगा, राइट, बीच में ज्यादा इसको कनेक्ट करने की कोशिश करेगा, तो आपका जो कनेक्टिविटी है वो ब्रेक हो जाएगी ऑटोमेटिकली। यानी कि ये जो की जनरेट हुई है ऑटोमेटिकली उसको डिस्कार्ड कर दिया जाता है एसएसएच के द्वारा। तो हैकर के लिए फिर जैसे आपका कनेक्शन खत्म, वो की भी वहीं पर एक्सपायर हो गई, दोबारा वो जनरेट नहीं होगी, ठीक है ना। तो हैकर के लिए वो इम्पॉसिबल हो जाता है। इसीलिए एसएसएच जो है ये सिक्योर है, और ये मैं नहीं, ये सिस्को जैसी बड़ी बड़ी कंपनीज बोलती है, और मैं इसका प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन दूंगा आपको, ठीक है। अब बात करते हैं हमारे डीएनएस, डीएचसीपी और एनटीपी प्रोटोकॉल जैसे कि इनकी अगर बात करें तो ये एक एक प्रोटोकॉल काफी बड़ा है, जिसका थ्योरेटिकल प्लस प्रैक्टिकल दोनों ही करने हैं हमने साथ ही साथ। तो कुछ ऐसे प्रोटोकॉल है लाइक डीएचसीपी हम थोड़ा स्टार्टिंग में करेंगे, एनटीपी जब हम लैन के या वैन के साथ में काम करेंगे वहां पे इस्तेमाल करेंगे, डीएनएस जब हम वैन टेक्नोलॉजी के साथ में काम करेंगे वहां पे डीएनएस को कवर अप करेंगे। तो इनको हम फ्यूचर लेक्चर्स में कवर अप करेंगे। अभी बढ़ते हैं हमारे दो ट्रांसपोर्ट प्रोटोकॉल की तरफ में, राइट। कंफ्यूज नहीं होना है अब, क्योंकि यहाँ पे भी टीसीपी वर्ड आया है तो जनरली लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। कल मैंने आपको बताया था टीसीपी ऑब्लिक आईपी, ये एक ऐसी, एक ऐसा मॉड्यूल है जो हमारे एनआईसी कार्ड के अंदर क्या है, इंप्लीमेंटेड है फिजिकली। बट यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, ये फिजिकल मॉडल है, ये आपका प्रोटोकॉल है, दोनों में डिफरेंस है, ठीक है। ये आपका एक मॉड्यूल है जो फिजिकली डेटा को आपके हार्डवेयर लेवल पे ट्रांसमिट करने के लिए इस्तेमाल होता है, और ये जो प्रोटोकॉल है ये आपका एंड टू एंड काम करता है, जो कि ट्रांसपोर्ट लेयर पे काम होता है। तो ट्रांसपोर्ट लेयर पे दो प्रोटोकॉल डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए हेल्प करते हैं। यानी कि आप ये अगर हम एक सिंपल लैंग्वेज की अंडरस्टैंडिंग ले, एक एग्जांपल लेके समझने की कोशिश करें, तो ये आपके कुरियर के ट्रक्स हैं। एक कुरियर के ट्रक का नाम है टीसीपी और एक का नाम है यूडीपी। तो मैक्सिमम हमारा जो डेटा ट्रांसमिट होता है वो यूडीपी से होता है ओवर द इंटरनेट, और हमारा टीसीपी बहुत कम होता है। अब टीसीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? Transmission control protocol. दूसरा क्या बोला गया? कनेक्शन ओरिएंटेड, यानी कनेक्शन ओरिएंटेड यानी कि किसी एक स्पेसिफिक रूट को ही फॉलो करता है। फिर आता है आपका सपोर्ट एक्नॉलेजमेंट, यानी जिस भी ट्रांजैक्शन का हमें एक्नॉलेजमेंट मिले। फिर रिलायबल कम्युनिकेशन, डेफिनेटली अगर आपको एक्नॉलेजमेंट मिल रहा है हर डेटा ट्रांसमिशन का तो वो आपका रिलायबल कम्युनिकेशन होगा, क्योंकि तुरंत ही हमें उसका एक्नॉलेजमेंट मिल रहा है कि यस हमारे पास में जो भी ट्रांजैक्शन हमने किया वो कंप्लीट हो गया। स्लोअर डेटा ट्रांसपोर्टेशन, अब क्योंकि ये एक स्पेसिफिक रूट को ही फॉलो करता है तो इस वजह से यहाँ पे इसका जो डेटा होता है वो स्लो ट्रैवल करता है कंपेयर टू यूडीपी, है ना। कोई आइडिया है कि कभी किसी ने एक्सपीरियंस करा हो, कुछ वेबसाइट कोई स्लो चल रही हो या कुछ वेबसाइट फास्ट चल रही हो, उनके बीच में कभी ऐसा एक्सपीरियंस किया हो? Anyone?
EPFO government sites जो रहती हैं वो स्लो चलती हैं।
वेरी गुड, है ना। गवर्नमेंट की जो वेबसाइट्स हैं वो स्लो चलती हैं, बैंक की वेबसाइट्स वो स्लो चलती हैं, गूगल के जो एड वगैरह की वेबसाइट्स हैं वो स्लो चलती हैं, या जिन पे फ्लाइट बुकिंग्स वगैरह या रेलवे की बुकिंग्स वगैरह होती हैं या बस बुकिंग्स वगैरह होती हैं, वो वेबसाइट्स आपकी हमेशा स्लो चलती हैं कंपेयर टू नॉर्मल वेबसाइट। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उसके पीछे एक स्पेसिफिक रीजन है। रीजन क्या है? जब टीसीपी प्रोटोकॉल काम करता है तो मान लेते हैं कि हमारे पास में ये राउटर्स हैं, ठीक है, ये यहां से ऐसे कनेक्टेड है, सॉरी जस्ट अ मिनट, यहां से वापस क्रिएट कर लेते हैं। तो मान लेते हैं कि हमारे पास में ये एक राउटर है एक राउटर हमारे पास यहाँ पर है तो ये डायरेक्टली कनेक्टेड है, ये एक राउटर कनेक्टेड है और ये इस तरह से यहाँ पर हमारे पास में एक राउटर कनेक्टेड है, तो ये हमारा कुछ इस तरह से कनेक्टेड है। ये हमारा है सोर्स और ये है हमारा डेस्टिनेशन, यानी डेटा यहाँ से सोर्स से डेस्टिनेशन तक जाना है। अब ऐसी कंडीशन के अंदर क्या होता है, जब टीसीपी हैंडल करता है, हमारे पास सोर्स से डेस्टिनेशन तक जाने के लिए दो रूट है, राइट, दोनों पैरेलल रूट है, बट ये टीसीपी क्या करेगा, किसी एक स्पेसिफिक रूट को ही फॉलो करेगा, या तो इसको या तो इसको। जैसे ही आप कनेक्टिविटी करोगे, राइट, चाहे वो बैंक की वेबसाइट हो, चाहे वो आ, कोई फ्लाइट या बस बुकिंग की वेबसाइट हो, ट्रेन बुकिंग की वेबसाइट हो, गवर्नमेंट की वेबसाइट हो, सभी के ऊपर में जैसे ही आप वो वेबसाइट ओपन करते हो तो आपके कंप्यूटर के बीच में और सामने जो भी उसका सर्वर है वहाँ तक की कनेक्टिविटी एक स्पेसिफिक रूट से जो है वो कनेक्ट हो जाती है। अब ऐसे में जितने भी बीच में राउटर्स आते हैं उन राउटर्स की इंफॉर्मेशन पहले क्या करी जाती है, रूट बनाया जाता है, रूट फाइंड आउट किया जाता है किस रूट से डेटा ट्रेवल करना है। फिर उसके बीच में आने वाले जितने भी नंबर ऑफ राउटर्स हैं उन सभी की इंफॉर्मेशन सोर्स को लाके दी जाती है, क्योंकि जब सोर्स से डेटा ट्रैवल करेगा तो उसके पास में ये पूरी कंप्लीट रूट की इंफॉर्मेशन होती है कि पहले कहाँ पे जाएगा, फिर कहाँ पे जाएगा, फिर किस राउटर के पास, फिर किस राउटर के पास, फिर किस राउटर के पास और फाइनली डेस्टिनेशन के पास, राइट। जैसे हम अगर ट्रेन की बुकिंग करें तो हमें पता होता है कि हम तो जा रहे हैं दिल्ली से मुंबई, राइट, लेकिन दिल्ली से जब ट्रेन निकलती है तो हमें पता होता है कि अब नेक्स्ट हमारा स्टॉपेज कौन सा है, क्योंकि हमारे पास पूरी उसकी आइटनरी होती है और ट्रेन उसी आइटनरी को फॉलो करते हुए दिल्ली से मुंबई पहुँचती है। सेम वे जब यहाँ पे टीसीपी प्रोटोकॉल काम करता है तो यहाँ पर भी राउटर्स के ऊपर में रिजर्व पूरी इंफॉर्मेशन क्या होती है पहले यहाँ पे प्रोवाइड करी जाती है, जिसलिए जिसकी वजह से यहाँ पे क्या बोला गया, स्लो डेटा ट्रांसपोर्टेशन। स्लो इसलिए हो जाता है क्योंकि इसके पास में इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा हो जाती है रीड करने के लिए। जब डेटा एक राउटर से दूसरे राउटर पे पहुँचता है तब वो, वो सेकंड राउटर को रीड करने के लिए टाइम चाहिए होता है, वो सारी इंफॉर्मेशन को रीड करता है और राउटर की यहाँ पे क्या डिटेल ऐड होती है तो आगे हम प्रैक्टिकल देखेंगे। There is something known as router ID. Router ID की इंफॉर्मेशन जो है वो यहाँ पर इसके अंदर अटैच करी जाती है। तो अगर आप देखें जब भी हमारी कोई वेबसाइट्स हम ओपन करते हैं इस तरह की, उनमें एक लाइन लिखी होती है डू नॉट रिफ्रेश, राइट, लिखा होता है ये सही सही है और नो?
Yes sir.
क्यों लिखा होता है ऐसा? क्योंकि अगर हमने गलती से भी रिफ्रेश किया तो क्या होगा, रिफ्रेश करते से जिस स्पेसिफिक रूट से वो डेटा ट्रेवल कर रहा है वो ब्रेक हो जाएगा। अगर ब्रेक हो गया तो फिर बताओ कि आपको एक्नॉलेज आएगा क्या, उसका रिप्लाई आएगा क्या?
नहीं।
अगर आप नहीं है ना, नहीं हो पाएगा, क्योंकि अगर हम बुकिंग कर रहे हैं तो हमें मैसेज ही नहीं आएगा, क्योंकि हमने क्या कर दिया, इन बिटवीन कनेक्शन ब्रेक कर दिया। अगर हम कोई पेमेंट ट्रांसफर कर रहे हैं, पेमेंट माइट भी ट्रांसफर हो चुकी है, लेकिन उसका एक्नॉलेजमेंट हमें नहीं मिलेगा क्योंकि हमने रिफ्रेश कर दिया, राइट। तो ये चीज जो है यहाँ पे टीसीपी प्रोटोकॉल के द्वारा हैंडल करी जाती है। मतलब ऐसा जितना भी डेटा है जिसकी ट्रांजैक्शन का, डेटा ट्रांसमिशन का एक्नॉलेजमेंट जो है वो इंपॉर्टेंट होता है, वैसा सारा डेटा हमारा क्या करता है, टीसीपी प्रोटोकॉल के द्वारा ही ट्रांसमिट किया जाता है। तो जितने भी ये इनके सर्वर्स होते हैं, जितनी भी गवर्नमेंट की वेबसाइट्स वगैरह हैं या बुकिंग वेबसाइट, पेमेंट गेटवे की वेबसाइट्स वगैरह हैं, सभी के ऊपर में जब उनको कॉन्फ़िगर किया जाता है बेस्ड ऑन दी सर्विस, वहां पर टीसीपी प्रोटोकॉल को ही एनेबल रखा जाता है, यूडीपी को डिसेबल करके रखा जाता है। इसलिए जब भी हम उनके साथ में कनेक्ट करते हैं तो डेटा ऑटोमेटिकली हमारा कनेक्टिविटी किसमें जाती है, टीसीपी प्रोटोकॉल के तहत। ठीक है जी, clear so far?
Yes sir.
Okay okay, now let's talk about the UDP. UDP में क्या है, इसी एग्जांपल को अपन दोबारा ले लेते हैं। ये हमारे पास एक राउटर है, एक राउटर ये है, एक राउटर ये है, एक राउटर ये है। अब ये इसी तरीके से कनेक्टेड है लाइक this. अब ये हमारा सोर्स है और ये हमारा डेस्टिनेशन है। अब क्योंकि ये यूडीपी प्रोटोकॉल है तो यूडीपी प्रोटोकॉल के अंदर क्या है, एक बहुत ही सिंपल सा काम है। इसका नाम फुल फॉर्म क्या है यूडीपी का, यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल। ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म है। कनेक्शन लेस, इसको कोई मतलब नहीं है कनेक्शन से। यहाँ पे कनेक्शन ओरिएंटेड तो मतलब एक स्पेसिफिक रूट को फॉलो करेगा। यूडीपी किसी भी रूट को फॉलो कर सकता है। अगर यहां से डेटा चल रहा है, अभी इस रूट से चल रहा है, ये रूट बीच में किसी भी वजह से बंद हो गया, डिस्कनेक्ट हो गया, तो ये क्या करेगा, डेटा रुकेगा नहीं, डेटा सेकेंड रूट से ट्रांसमिट करना स्टार्ट कर देगा। तो इसलिए इसको क्या बोलेगा, connection less, no support for acknowledgement, कोई आपको एक्नॉलेजमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है, ऐसा डेटा जो है यहां से ट्रैवल करता है। अब ये बताओ कि अगर, ठीक है, अगर आप किसी भी ब्राउजर पे ब्राउजिंग कर रहे हो, कोई ऐसी वेबसाइट ओपन करके बैठे हो, तो वेबसाइट पे कंटेंट देखने के लिए आपको किसी चीज की एक्नॉलेजमेंट की रिक्वायरमेंट है क्या?
No sir.
अगर आपने सोशल मीडिया ओपन करके आप स्क्रॉल कर रहे हो तो कोई एक्नॉलेजमेंट की रिक्वायरमेंट है क्या?
नहीं।
अभी आप और मैं जो कनेक्टिविटी करके बैठे हैं, इसमें आपके और मेरे बीच में कोई एक्नॉलेजमेंट की रिक्वायरमेंट है क्या?
नो।
No sir.
वैसे तो नहीं।
नहीं है, है ना। तो बेसिकली ये आपका सारा डेटा यूडीपी प्रोटोकॉल से काम कर रहा है।
ठीक है, नो सपोर्ट फॉर एक्नॉलेजमेंट, जहां पे कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अनरिलायबल कम्युनिकेशन, अनरिलायबल कम्युनिकेशन का ये मतलब नहीं है कि ये अनसिक्योर कम्युनिकेशन करता है। अनरिलायबल का मतलब है कि जित-, अगर एक रूट खत-, खराब हो गया किसी भी वजह से, टेक्निकल इशू और माइट भी कोई, uh, सम अदर इश्यूज, ये सेकंड रूट को फॉलो करके डेटा को ट्रांसमिट करते हैं। ये किसी एक स्पेसिफिक रूट को फॉलो नहीं करता, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है?
अनरिलायबल।
अनरिलायबल। इससे बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है कि ये इसका मतलब कोई अनसिक्योर ट्रांसमिशन है। ये अनरिलायबल का मतलब कोई एक स्पेसिफिक रूट को फॉलो नहीं करेगा ये प्रोटोकॉल। फास्टर डेटा ट्रांसपोर्टेशन, अब क्यों फास्ट होता है इसमें? क्योंकि इसको सोर्स और डेस्टिनेशन के बीच में आने वाले जितने भी राउटर्स हैं उनकी कोई लेना देना नहीं है, किसी भी रूट राउटर की इंफॉर्मेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती। जो रूट अवेलेबल है, जो राउटर आ गया सामने, जो भी डिवाइस आ गए, उनको क्रॉस करके डेस्टिनेशन की तरफ बढ़ते चलना है। तो यहाँ पे कोई भी इंफॉर्मेशन जो है, जो हमारा डेटा ट्रेवल करता है, उसकी हेडर इंफॉर्मेशन के अंदर कोई भी एडिशनल इंफॉर्मेशन रूट की ऐड नहीं की जाती है, इसीलिए ये डेटा फास्टर ट्रेवल करता है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ दो ही इंफॉर्मेशन होती है, एक आपके सोर्स की और दूसरा आपका डेस्टिनेशन की। वेर इन टीसीपी की बात करें तो सोर्स की, डेस्टिनेशन और इन बिटवीन जितने नंबर ऑफ राउटर्स आ रहे हैं उन सबकी इंफॉर्मेशन भी हेडर के अंदर स्टोर करी जाती है। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पे ये फास्ट है और ये आपका स्लो है। यहाँ पर जो डेटा टीसीपी के द्वारा किया जाता है, यहाँ पे प्रोटोकॉल नंबर 6, ये एक वर्चुअल पोर्ट नंबर है, ठीक है, जो हैंडल करता है। यहाँ पर यूडीपी के अंदर प्रोटोकॉल नंबर 17, ये इसका वर्चुअल पोर्ट नंबर है जो इस्तेमाल किया जाता है डेटा को ट्रांसपोर्ट करने के लिए। ठीक है जी, कंपेयर, कंपैरिजन में कोई किसी का डाउट, कोई सवाल?
सर पोर्ट नंबर और प्रोटोकॉल नंबर में थोड़ा कंफ्यूजन है मेरे को।
देखो, प्रोटोकॉल नंबर और पोर्ट नंबर, इनमें स्लाइटली दोनों है वर्चुअल, दोनों ही वर्चुअल है। पोर्ट नंबर भी वर्चुअल है और प्रोटोकॉल नंबर भी वर्चुअल है। अब पोर्ट नंबर क्या होते हैं? हमारे सिस्टम्स के अंदर होते हैं। हमारे जितने सिस्टम्स हैं, सिस्टम के अंदर पोर्ट नंबर्स होते हैं। लेकिन जब डेटा ट्रेवल करता है नेटवर्क के ऊपर, तो नेटवर्क के ऊपर ट्रेवल करते वक्त कोई पोर्ट नंबर होता है क्या? नहीं। वहां पे कौन डेटा हैंडल कर रहा है? ये डेटा हैंडल कर रहा है प्रोटोकॉल। इसलिए जब डेटा ट्रेवल कर रहा होता है तो वहां पे कौन सा हैंडल कर रहा है? टीसीपी कर रहा है। तो टीसीपी का जो एक यूनिक नंबर है, आइडेंटिफिकेशन नंबर है, दैट इज 6। यूडीपी कर रहा है डेटा को ट्रांसपोर्ट, तो इसका एक यूनिक नंबर है 17।
सेवेंटीन।
जो कल आपने ओएसआई के अंदर बताया था वीपीएन मतलब वर्चुअल प्रोटोकॉल नंबर।
यस, ठीक है, तो ये चीज यहाँ पे।
ओके।
आपको ध्यान रखनी है, ठीक है जी। अब और आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब आई एम श्योर ये जो सामने कुछ प्रोटोकॉल दिख रहे हैं इनको भूल जाओ, ये आगे हम प्रैक्टिकल करें, क्योंकि एक एक ये प्रोटोकॉल को दो दो तीन तीन दिन लगेंगे हमें कवर अप करने में, ठीक है। सो आईपी, आईपी तो सभी को पता होगा I am sure. IP का फुल फॉर्म क्या होता है?
Internet protocol.
Internet protocol.
Internet protocol. Unreliable protocol है, क्योंकि आईपी से जो डेटा ट्रांसमिशन हो रहा है उसके लिए कोई स्पेसिफिक रूट को फॉलो करने की जरूरत है क्या? The answer is no, right. By default जो डेटा ट्रेवल करता है वो किससे करता है? यूडीपी से, इसीलिए यहाँ पे इसको अनरिलायबल बोला गया आईपी एड्रेस को। लेकिन जब वो टीसीपी के साथ में काम करता है तब वो आपका सिक्योर में चला जाता है, मतलब रिलायबल में चला जाता है, ठीक है ना। इसका कोई ज्यादा बड़ा टास्क नहीं है, ये इतना ही है। अब सेकंड प्रोटोकॉल बड़ा इंटरेस्टिंग है, आईसीएमपी। नाम सुना है इसका?
हम्म
दिखाया तो था मैंने, right.
Yes sir.
हम्म
हम्म।
ICMP full form क्या है?
ICMPS
इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल। हाँ, कब यूज होता है ये?
पिंग करते हुए।
इन
जब हम
पिंग करते
पिंग करते हैं, तब पिंग करके हम जैसे ही उसमें आगे एंटर करते हैं आईपी एड्रेस वगैरह डाल के, तो ये प्रोटोकॉल बिहाइंड द सीन काम करता है रीचेबिलिटी टेस्ट करने के लिए। अब ध्यान देना, ये जो आप आईसीएमपी, एआरपी और आरएआरपी, ये बहुत ही ध्यान से प्रोटोकॉल समझने हैं, क्योंकि ये बहुत ही आपको काम में आने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एआरपी प्रोटोकॉल, ये भी हमने देखा था, है ना, मैंने दिखाया था डे वन डे टू पे, डे टू में देखा था ना, जब वो डेटा मैंने आपको दिखाया था कैसे ट्रैवल कर रहा है, तो मैंने एक दिखा रहा था, वहां पे आईसीएमपी लिखा था, उसके जस्ट नीचे एआरपी भी लिखा हुआ था।
यस।
और एआरपी का जो डेटा ट्रांसमिट हो रहा है वो मैंने आपको दिखाया भी था, हालांकि उस वक्त समझ में नहीं आया होगा, बट अब समझ में आएगा आपको। हम्म, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Address Resolution protocol, ठीक है, एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल।
resolution protocol.
अब यहां ये बताओ कि ये हमारे पास क्या है? स्विच है। यहां से हमारे पास में एक कंप्यूटर है, यहां एक और कंप्यूटर कनेक्टेड है, यहां एक और कंप्यूटर कनेक्टेड है। लेट्स एज्यूम दैट कि ये जो पहला कंप्यूटर, इसका मैक एड्रेस है ए, इसका है बी और इसका है सी।
ठीक।
इसका आईपी एड्रेस है 1.1.1.1, इसका आईपी एड्रेस है 1.1.1.2 और इसका आईपी एड्रेस है 1.1.1.3।
अब अगर बीइंग नेटवर्क इंजीनियर मैं आपको बोलूं ए और सी कंप्यूटर के बीच में कम्युनिकेशन हो सकता है कि नहीं हो सकता है, इसको टेस्ट करके बताओ, क्या करोगे?
पिंग।
पिंग करेंगे, है ना।
Yes.
तो आपने क्या करा, पिंग करा, है ना। तो पिंग करते वक्त सबसे पहला जो, जैसे ही आप यहाँ पे कमांड लिखोगे पिंग, ठीक है, पिंग लिख के आप टेस्ट करोगे तो यहाँ पे पिंग करके एंटर करोगे तो उसके बाद क्या होगा, इस ए कंप्यूटर पे एक पैकेट जनरेट होगा, जो मैंने उस दिन भी आपको दिखाया था। इस पैकेट के अंदर चार इंफॉर्मेशन होती है, सोर्स की और डेस्टिनेशन की। पहला सोर्स कौन है? सोर्स तो ए हो गया क्योंकि हम यहाँ से उसको पिंग को यूज कर रहे हैं, तो सोर्स क्या हो गया, ए, और सो डेस्टिनेशन कौन हो गया, सी।
C.
तो जब सोर्स को, सोर्स क्या करेगा, खुद का मैक एड्रेस डालेगा। खुद का इसको मैक एड्रेस मालूम है क्या?
Yes.
System को खुद का मैक एड्रेस मालूम है?
Yes yes.
Yes yes.
अब इस सिस्टम को डेस्टिनेशन का मैक एड्रेस मालूम है क्या?
हम्म,
नहीं।
नहीं।
नहीं मालूम है। तो जिसका मैक एड्रेस इसको नहीं पता, ये क्या करेगा, उसकी जगह पे F F F F F F dot F F F F F F dot F F F F F F ऐसा लिख के आ रहा था वहाँ पे। तो ये उसको इस तरह से डिनोट कर देगा that I do I don't have this particular information. अब इसको खुद का आईपी एड्रेस मालूम है क्या? The answer is yes, that is
yes.
yes.
one dot one dot one dot one. अब इसको कंप्यूटर सी की आईपी एड्रेस की इंफॉर्मेशन है क्या इसके पास?
यस।
यस।
कैसे?
पिंग उसी से करेंगे ना?
हमने पिंग
हम्म,
पिंग करने के लिए आईपी एड्रेस डालना पड़ेगा ना कंप्यूटर का, सी का।
yes, being a network engineer हम ही ने प्रोवाइड करा है इसको आईपी एड्रेस, राइट, कि हमें यहाँ पर जाना है। तो ये क्या करेगा, ये इस आईपी एड्रेस को यहाँ पे लिख देगा। अगर आपके सिस्टम के अंदर, नेटवर्क के अंदर ऐसा कोई पैकेट जनरेट हो रहा है तो वो कौन सा पैकेट कहलाएगा? ARP packet. ये एआरपी पैकेट है जिसके अंदर ये पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं है, इसमें एक इंफॉर्मेशन आपकी मिसिंग है। तो ये आपका इस तरह की जो मिसिंग इंफॉर्मेशन वाला जो डेटा होता है वो क्या कहलाता है?
नहीं।
एआरपी कहलाता है, एआरपी पैकेट कहलाता है।
यार।
क्लियर?
यस।
तो ये चीज आपको कभी भी नेटवर्क में कोई चीज ऐसी दिक्कत हो तो हम कैप्चर करेंगे, तो अगर ऐसी कोई इंफॉर्मेशन देखने को मिलती है तो हमें समझना है कि वो कौन सा प्रोटोकॉल, कौन सा डेटा है, वो कौन सा फ्रेम है, एआरपी फ्रेम है। अब इसके बाद ये क्या करेगा, स्विच के पास जाएगा।
स्विच क्या करेगा? स्विच दिखेगा कहाँ से आया है, तो स्विच क्या करता है? मैक एड्रेस टेबल मेंटेन करता है। हालांकि हम अभी उसकी बात नहीं करेंगे क्योंकि मैक एड्रेस के टेबल को समझने के लिए काफी लंबा समय चाहिए और वो हम करेंगे स्विचिंग टेक्नोलॉजी। जब मैं आपको स्विचिंग टेक्नोलॉजी पढ़ाऊंगा उस वक्त हम बहुत डिटेल के अंदर जो है मैक टेबल को समझेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे, क्योंकि उसमें भी काफी सारी चीजें हैं समझने के लिए। और जब स्विच देखता है कि इसको जाना कहाँ है, इस डेटा को कहाँ जाना है, अब जाने के लिए अब स्विच किसको समझता है? सिर्फ मैक, ये आईपी नहीं समझता। ये क्या समझता है? मैक एड्रेस समझता है। अब ये क्या करेगा, देखेगा ओके डेस्टिनेशन का तो पता ही नहीं है इसको, तो ये क्या करेगा, इस पर्टिकुलर को पैकेट को ब्रॉडकास्ट कर देगा। क्या करेगा?
दोनों को भेजे।
ब्रॉडकास्ट। ब्रॉडकास्ट यानी कि जिस पोर्ट से उसने रिसीव करा है उस पोर्ट को छोड़कर बाकी जितने नंबर ऑफ पोर्ट के ऊपर वो कनेक्टिविटी उसके पास है उन सभी के ऊपर उसकी एक एक कॉपी सेंड कर देगा। तो ये कॉपी किसके पास गई? बी के पास भी गई और सी के पास भी गई। अब कंप्यूटर दोनों चीजें समझता है, कंप्यूटर आईपी भी समझता है और कंप्यूटर मैक एड्रेस को भी समझता है।
मैक
ये दोनों चीजों को अंडरस्टैंड करता है। अब ये कंप्यूटर के पास आया, बी के पास, ये देखेगा ओके मैक एड्रेस तो है ही नहीं टैली चेक करने के लिए, अच्छा आईपी एड्रेस तो है, आईपी एड्रेस देखेगा तो यहाँ पे देखेगा one dot one dot one dot three और यहाँ पे one dot one dot one dot two है। तो ये क्या करेगा, इस पैकेट को ड्रॉप कर देगा। वेरिन सी क्या करेगा, देखेगा ओके मैक एड्रेस तो नहीं है लेकिन आईपी एड्रेस मैच कर रहा है, तो यानी कि ये पैकेट जो है, ये जो फ्रेम है बेसिकली वो किसके लिए है, वो इसके लिए, तो ये इसको एक्सेप्ट कर लेगा और एक्सेप्ट करके ये रिप्लाई जनरेट करेगा। और जब ये रिप्लाई जनरेट करेगा तो जो यहां से फ्रेम जनरेट होगा उसकी हेडर इंफॉर्मेशन कैसी होगी? अब सोर्स कौन है?
सी।
सी।
अब सी है, तो सी अपना मैक एड्रेस डाल देगा क्योंकि उसको तो पता है। अब खुद का मैक एड्रेस, आईपी एड्रेस भी उसको पता है, राइट।
यस।
अब डेस्टिनेशन का मैक एड्रेस इसके पास है क्या, सी के पास
हाँ।
हाँ।
है ना? बिल्कुल है, क्योंकि उसने एक फ्रेम रिसीव करा, उसके अंदर ये इंफॉर्मेशन हमने भेजी ना, ये देखो ये इंफॉर्मेशन गई थी तो उसके पास ये इंफॉर्मेशन पहुंच गई है, तो ये डेस्टिनेशन का मैक एड्रेस डाल देगा।
हम्म,
अब डेस्टिनेशन का आईपी एड्रेस की इंफॉर्मेशन भी है उसके पास में, तो ये यहाँ पे एंटर करेगा और इसको फॉरवर्ड करेगा। अब कंप्लीट इंफॉर्मेशन है कि इनकम्प्लीट है?
कंप्लीट।
कंप्लीट है, राइट।
हम्म,
जब ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन के साथ में डेटा कहां पे पहुंचता है? स्विच के पास। ओके, स्विच देखता है डेस्टिनेशन कौन है, तो डेस्टिनेशन है ए, तो ये क्या करेगा, किसी के पास इसकी कॉपी नहीं भेजेगा, वो इसने ये अपना Mac MAC address table check करेगा, उसके अंदर उसको एक ही एंट्री मिल जाएगी और वो क्या करेगा यहाँ पे इसको हैंड ओवर कर देगा।
ए
तो यानी कि एआरपी प्रोटोकॉल क्या करता है, आईपी से मैक एड्रेस को फाइंड आउट करके देता है। क्या करके देता है? आईपी एड्रेस से मैक एड्रेस को फाइंड आउट करके देता है।
मैक
Clear?
Yes.
Yes.
Okay, now let's talk about the RARP. RARP, reverse address resolution protocol, right?
Address.
अब ये ARP का अपोजिट रिवर्स है, तो कोई ध्यान में आ रहा होगा कि क्या करता होगा ये ARP क्या कर रहा था?
तो मैक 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 एड्रेस से IP आईपी से।
MAC MAC to IP निकालेगा।
कोई ऐसी सिचुएशन, ये क्या, बिल्कुल ये बात तो सही बोली आपने, ये मैक से आईपी को फाइंड आउट करेगा। कोई ऐसी सिचुएशन, कोई ऐसा प्रोसेस आपको याद आ रहा हो, कुछ ध्यान में आ रहा हो?
राउटर पे मैक एड्रेस सेट करते हैं ना।
नहीं, वो तो हम, वो हम एक डिफरेंट टास्क के लिए करते हैं। अच्छा, डीएचसीपी, हाँ, इसके बारे में मालूम है?
हाँ Yes.
Yes sir.
हम्म, डीएचसीपी एक, इसका डीएचसीपी का एक मेथड होता है, प्रोसेस होता है, उसको क्या बोलते हैं?
हम्म।
डोरा। डीएचसीपी काम करता है डोरा प्रोसेस के तहत, डी ओ आर ए, ठीक है, डी ओ आर ए। चलिए यहाँ पे फिर डायग्राम बनाते हैं एक। ये हमारा स्विच है। अब बट ऑब्वियस डीएचसीपी के साथ में ये काम करता है आर ए आर पी, तो यहाँ पे हमें एक सर्वर भी लेना पड़ेगा। ये हमारा सर्वर है, ये कौन सा सर्वर है?
डीएससी
डीएचसीपी सर्वर। तो यहाँ पे हमारे पास में सिस्टम है और यहाँ पर हमारे पास में एक सिस्टम है, राइट। इसका मैक एड्रेस हमारे पास में ए, इसका मैक एड्रेस है बी और इसका मैक एड्रेस है सी। इसका आईपी एड्रेस तो क्योंकि ये पहले से कनेक्टेड है, इसका आईपी एड्रेस है लेट्स एज्यूम दैट 1.1.1.2 और डीएचसीपी का है 1.1.1.1। अब जैसे ही हम किसी ऐसे नेटवर्क में डिवाइस को कनेक्ट करते हैं, राइट, जब भी हम अपने डिवाइस को किसी नेटवर्क में कनेक्ट करते हैं तो हमारा डिवाइस क्या करता है, ऑटोमेटिकली जैसे ही वो सिंकिंग शेक हैंड करता है, शेक हैंड करते वक्त वो क्या करता है, एक मैसेज जनरेट करता है जिसको क्या कहते हैं, डोरा। क्या कहते हैं उसको? डोरा, है ना, सॉरी, डोरा तो पूरा प्रोसेस का नाम है, I am so sorry.
डोरा।
Discover message generate करता है, डी स्टैंड फॉर डिस्कवर, ठीक है। अब डिस्कवर जब मैसेज जनरेट होता है तो उसके अंदर भी चार इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, सोर्स, डेस्टिनेशन। अब सोर्स कौन है?
A
सिस्टम ए, तो इसको खुद का मैक एड्रेस पता है। अब इसके पास में कोई आईपी एड्रेस है क्या?
नो.
नहीं।
कोई आईपी एड्रेस नहीं है।
नहीं।
तो ये क्या करेगा, यहाँ पे इसको वापस
F F F
ब्लैंक फिल कर देगा, ये एफ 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 यानी ब्लैंक फिल कर देगा, है ना। और अभी के लिए मैं इसको एफ एफ ना करके एक लाइन ड्रॉ कर देता हूं तो कि हमें पता चले ब्लैंक इंफॉर्मेशन। अब इसको डेस्टिनेशन पता है क्या?
नहीं।
No sir.
इसको डेस्टिनेशन भी नहीं पता, इसको डेस्टिनेशन का आईपी एड्रेस भी नहीं पता और मैक एड्रेस भी नहीं पता। ऐसा पैकेट जब जनरेट होता है नेटवर्क के अंदर जिसमें सिर्फ और सिर्फ सोर्स की इंफॉर्मेशन होती है और सोर्स का सिर्फ मैक एड्रेस होता है, नॉट इवन आईपी एड्रेस, तो ऐसे पैकेट को कौन सा पैकेट माना जाता है? Discover packet. जब ये पैकेट आपका पहुंचता है स्विच के पास, स्विच देखता हो कि इसको तो कुछ भी नहीं पता है, तो ये कौन सा पैकेट है? डिस्कवर। तो ये क्या करता है, इसकी अगेन इसको ब्रॉडकास्ट कर देता है, यानी कि रिसीव पोर्ट्स को छोड़ के बाकी सभी पे फॉरवर्ड कर देता है। तो ये आएगा आपके बी के पास, बी उसको डिस्कार्ड कर देगा क्योंकि इसके पास में कोई भी इंफॉर्मेशन मैच नहीं कर रही है। जब ये पैकेट पहुंचता है किसके पास में? डीएचसीपी के पास। डीएचसीपी सर्वर इसको समझ जाता है ये डिस्कवर पैकेट है क्योंकि उसके अंदर ये फीचर डला हुआ है डीएचसीपी का। तो डीएचसीपी क्या करता है, उसको एक्नॉलेज करता है, ठीक है, कि ये डिस्कवर पैकेट है, ये समझ जाता है। और ये क्या करता है, फिर वापस ओ, ओ स्टैंड करता है ऑफर, ये ऑफर करता है कि मेरे पास आईपी एड्रेसेस हैं, मैं आपको आईपी एड्रेस ऑफर कर सकता हूं, लीज पे दे सकता हूं। तो ये बेसिकली डीएचसीपी लीज पे देता है। तो ये क्या करेगा, यहां से वापस रिप्लाई करेगा। रिप्लाई में क्या आएगा, ऑफर। ऑफर जब आएगा, जनरेट होगा डीएचसीपी से, तो वापस यहाँ पे चार इंफॉर्मेशन अपडेट होनी चाहिए। अब सोर्स कौन है, डीएचसीपी। तो डीएचसीपी को खुद का मैक एड्रेस मालूम है क्या है?
यस।
The answer is yes, C है।
yes.
आईपी एड्रेस मालूम है क्या? One dot one dot one dot one.
Yes.
अब इसको डेस्टिनेशन का मैक एड्रेस मालूम है क्या? द आंसर इज यस, क्योंकि यहाँ पे डिस्कवर पैकेट के अंदर आया था ए, है ना। लेकिन डेस्टिनेशन का मैक आईपी एड्रेस खाली है। अगर ऐसा पैकेट जिसके अंदर डेस्टिनेशन का आईपी एड्रेस नहीं होता है, मैक एड्रेस एग्जिस्ट करता है, तो वो कौन सा पैकेट कहलाता है? ऑफर पैकेट कहलाता है।
Offer.
तो जब स्विच के पास आता है स्विच, तो क्या स्विच को क्या चाहिए? मैक एड्रेस चाहिए।
MAC address.
तो ये क्या करेगा, उसको सीधा फॉरवर्ड कर देगा विदाउट ब्रॉडकास्ट। जब ये पैकेट आके रिसीव होता है किसके पास? ए के पास, तो ये क्या करता है, उसको रीड करता है, हाँ ठीक है, मतलब इसको डीएचसीपी सर्वर अवेलेबल है नेटवर्क के अंदर और वो इसको आईपी एड्रेस देने के लिए रेडी है, ठीक है।
एक है बस।
तो ये क्या करता है, वापस इसका रिप्लाई करता है कि मुझे दे दो। तो ये क्या करता है, आर क्या करता है, रिक्वेस्ट करता है, रिक्वेस्ट पैकेट होता है ये।
रिप्लाई।
तो रिक्वेस्ट पैकेट के अंदर अगेन वही सारी इंफॉर्मेशन। अब सोर्स कौन हो गया? ए। तो ये खुद का मैक एड्रेस डाल देगा, लेकिन इसका आईपी एड्रेस अभी तक नहीं मिला है। लेकिन अब इसके पास में डेस्टिनेशन की पूरी इंफॉर्मेशन आ गई, क्योंकि डेस्टिनेशन से इसको रिप्लाई आ गया था। डेस्टिनेशन में सी डालेगा और उसका आईपी एड्रेस डालेगा लाइक this. अब ऐसा फ्रेम जिसके अंदर सोर्स की मैक एड्रेस की इंफॉर्मेशन है लेकिन आईपी एड्रेस मिसिंग है, ऐसा पैकेट क्या कहलाता है? रिक्वेस्ट। जब ये जाता है स्विच के पास तो स्विच उसको ब्रॉडकास्ट नहीं वन टू वन कर देता, क्योंकि वो मैक एड्रेस पे काम करता है। ये पहुँचा डीएचसीपी के पास, डीएचसीपी बोलता है, देखता है ओके ठीक है ये रिक्वेस्ट पैकेट है। फाइनली डीएचसीपी क्या करता है, अपनी अवेलेबल जितने उसके अंदर आईपी एड्रेस अवेलेबल है उनमें से कौन सा आईपी एड्रेस अभी नेक्स्ट अवेलेबल है उसको चेक करता है, और चेक करने के बाद इसको रिप्लाई करता है। और रिप्लाई करते में जो है एक्नॉलेज पैकेट एसीके आता है, एक्नॉलेज पैकेट। एक्नॉलेज पैकेट के अंदर फिर क्या करता है वो, क्या लगता है क्या इंफॉर्मेशन डालता होगा? सोर्स खुद है सी, खुद का आईपी एड्रेस 1.1.1.1 और डेस्टिनेशन ए। अब क्योंकि उसने उसको क्या करना है, फाइनली आईपी एड्रेस भी देना है, तो ये क्या करेगा, जो भी आईपी एड्रेस अवेलेबल है उसके पास इस सिस्टम के लिए, ए कंप्यूटर के लिए, वो आईपी एड्रेस इसके अंदर ऐड करके भेज देगा। Let's assume that 1.1.1.4 IP address उसके पास अवेलेबल था, ठीक है, तो ये 1.1.1.4 करके उसके साथ में भेज देगा स्विच के पास, स्विच इसको फॉरवर्ड कर देगा कंप्यूटर को। जब ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन के साथ में जब यहाँ पहुँचता है और ये सिस्टम क्या कर देखता है कि ओके मेरे पास में अभी तक आईपी एड्रेस नहीं है और ये जो फ्रेम मेरे पास आया उसके अंदर आईपी एड्रेस है, तो ये आईपी एड्रेस उठाकर ये क्या करता है, अपने एनआईसी कार्ड के अंदर अपडेट कर देता है। इस तरह से हमारा जो डीएचसीपी प्रो जो प्रो, आपका प्रोटोकॉल है वो पूरा काम करता है। और इसके में जो मेथड इस्तेमाल होता है that is called DORA, right, just to make understand. लेकिन बिहाइंड द सीन अगर हम टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो टेक्निकल पे क्या काम करता है,
आप तो बस
<clears throat> आर ए आर पी, जो मैक एड्रेस से आईपी एड्रेस को फाइंड आउट करने में हेल्प करता है।
हम्म।
अब कॉन्सेप्ट क्लियर होना स्टार्ट हुआ, से यस और नो?
हाँ sir,
Yes sir.
Yes sir.
हाँ जी, बीच में किसी ने कुछ और बोला, किसी का कोई सवाल है?
अभी तक तो नहीं सर।
चलो great great, good to know that. So basically ये जो है हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर था, ठीक है। अब आप लोगों को मैं एक दे रहा हूँ होमवर्क, ये असाइनमेंट नहीं है, ठीक है, फिर रिपीट कर रहा हूँ, ये असाइनमेंट नहीं है, ये आपका क्या है,
Homework.
Homework. Very good, homework, ठीक है। होमवर्क में आपको जैसे मैंने यहाँ पे पूरा एक्सप्लेनेशन दिया है ना, ऑनेस्ट रहना है, ऑनेस्ट रहना है, आपको एक नोटबुक उठानी है, राइट। नोटबुक के अंदर R A R P, A R P and R A R P, बस ये दोनों प्रोटोकॉल को क्या करना है, जिस तरह से मैंने ये इंफॉर्मेशन बताई, ये इंफॉर्मेशन को आपने अपडेट करना है, पूरा पेपर पे लिखना है,
री रिक्रिएट करना है।
हैं, रिक्रिएट करना है, yes you can say recreate करना है। जैसे मैंने
तो आईपी वगैरह अपने अपने तरफ से डाल सकते हैं ना?
आईपी वगैरह जो आपको यूज करने आप करो तो प्रॉपर, हाँ बिल्कुल प्रॉपर है ना।
मैक एड्रेस जो मतलब प्रॉपर करना उसको कंप्लीट।
जैसे मैंने यहाँ पे कुछ डायग्राम्स बनाए, ऐसे प्रॉपर डायग्राम्स वगैरह बना के आपने भले पेन से बनाओ कोई दिक्कत नहीं है मुझे, और वो बनाकर आपने क्या करना है, फोटो खींचनी है और फोटो खींच के जो अपना ग्रुप है क्लास का उसमें अपलोड करना है,
ओके।
ठीक है।
Yes sir.
अब मैं आपको बता दूं, जब तक आप लोग ये कल का होमवर्क अपडेट नहीं करोगे तब तक कल की वीडियो अपलोड नहीं होगी, ठीक है। क्योंकि वीडियो अपलोड कर दूंगा तो क्या होगा, रिपीट कर लोगे। अब मैं नहीं चाहता कि रिपीट करो, इसको समझ लेना। मैं कल मॉर्निंग में एक बार वापस नोटिफिकेशन दे दूंगा, R A, R A R P and R A R P दोनों का होमवर्क जो है वापस रिमाइंडर दे दूंगा ग्रुप के अंदर, वापस कंप्लीट रिक्रिएट करके देना है, सबमिट करना है कल की कल डेट में, कल की क्लास से पहले आपको ये सबमिट करना है, ठीक है। और उसके बाद ही ये क्लास की जो वीडियो है वो आप अपलोड हो पाएगी,
ओके।
ठीक है। ये इसलिए दे रहा हूं सो that कि आपको एक प्रैक्टिस हो जाए और एक अंडरस्टैंडिंग अच्छी आ जाए, because ये जो हेडर इंफॉर्मेशन का जो नॉलेज है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
Okay.
ये व्हाट्सएप ग्रुप में ही डालना है ना सर?
व्हाट्सएप ग्रुप में डालना है, यस।
इसको पीसी पे डिजाइन कर सकते हैं क्या?
आप पीसी पे करो, पे, पेन पेपर पे करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें।
पड़ेगा।
The way you want you can do it, no problem, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, ठीक है। बट मेक श्योर करके थोड़ा सा टाइम निकाल के इसको पूरा रिक्रिएट करके सबमिट करें,
ओके।
ओके डन।
ठीक है। क्यों? क्योंकि जब मैं असाइनमेंट्स दूंगा उस वक्त आपके अभी तो कोई टाइम लिमिट नहीं है, ठीक है, आपको कल काफी अच्छा टाइम मिल रहा है, लेकिन जब पहला असाइनमेंट आपको मिलेगा थ्योरेटिकल जैसे हमारा कंप्लीट होगा तो पहला असाइनमेंट आपको मिल जाएगा जो सर्टिफिकेट के ऊपर इफेक्ट करेगा, ठीक है। फिर बाद में ये मत बोलना कि मेरी वजह से गलत हो गया या सर्टिफिकेट के अंदर ग्रेडिंग नीचे आ गए। ग्रेड लिखा होगा, ग्रेड लिखे होने के साथ में आपका जो है साथ में पूरा मार्कशीट भी आएगा। तो मार्कशीट आपके ऊपर डिपेंड है कि खराब करनी है कि सही रखनी है, क्योंकि जो एक असाइनमेंट होगा उसमें टाइम फ्रेम होगा।
और टाइम फ्रेम क्या मतलब ऑनलाइन ही आपको सारा पूरा असाइनमेंट सबमिट करना है, उसी में कंप्लीट करना है, और उसमें टाइमर के साथ में असाइनमेंट चलेगा। कंप्लीट कर दोगे उस टाइम ड्यूरेशन के अंदर तो ठीक है, नहीं कर पाओगे तो भी असाइनमेंट तो एक बार चाल स्टार्ट कर दिया तो वो तो कंप्लीट होके सबमिट ऑटोमेटिकली हो जाना है, फिर आप उसमें एडिट नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। इसलिए प्रैक्टिस कर लो। क्लियर?
ओके सर
कोई सवाल, कोई डाउट?
कल सर ए आर पी और आर ए आर पी इन दोनों को बनाना है।
हाँ जी, A R P and R A R P, ठीक है।
अ,
जो मैंने अभी यहाँ पे एक्सप्लेन किया बस उसको रिक्रिएट करना है आप,
ओके
राइट। क्योंकि यहाँ पे तो एक कई बार ये प्रैक्टिस क्या होती है कि हम लोग क्या करते हैं, सीख देखते हैं ना, जब भी हम कोई पढ़ा रहा है तो तब बड़ा अच्छा इजी लगता है, जैसे मैंने अभी बताया, अब मुझे प्रैक्टिस हो रही है तो इजी लग रहा होगा, लेकिन जब आप खुद क्रिएट करोगे ना तो आपको थोड़ा सा समझ में आएगा कि अरे ये क्या था।
<laughs> सही बात है।
अब फिर जब खुद करोगे तो थोड़ा सा दिमाग पे जोर जाएगा और फिर एक बार ऐसा याद हो जाएगा, फिर आप नहीं भूलोगे कभी भी,
बराबर।
ठीक है जी। सो I want कि अब देखो पैसा इन्वेस्टमेंट कर चुके हो आप लोग, है ना, तो मेरे पास जो पैसा आना था वो तो आ गया है, तो मैं तो निश्चिंत हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। बट ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप अब टाइम इन्वेस्टमेंट प्रॉपर दो, क्योंकि क्योंकि करियर के अंदर तो तभी बेनिफिट मिलेगा, नहीं तो फिर कोई अगर पैसा इन्वेस्ट करके कोई फायदा नहीं होगा, राइट।
सही बात। नहीं सही बात है सर। सही बात। ओके सर।
तो इस चीज का ध्यान रखें। तो कल क्लास से पहले आपको सबमिट करने, कल मॉर्निंग में एक बार रिमाइंडर भी आ जाएगा आप लोगों को। सो आज के लिए इतना करते हैं, कल हम लोग आईपी एड्रेस स्टार्ट करेंगे।
ठीक है। ठीक।
सर कुछ क्वेश्चन हैं।
जी बोलिए ना।
अ, सर मुझे ये पूछना था, जैसे अपनी ओएसआई मॉडल लेयर है तो उसके हिसाब से जब हमारे पैकेट ड्रॉप होते हैं तो वो कौन से लेयर में होते हैं?
हाँ, ये हम आगे कवर अप करेंगे, ये आगे का, अभी तो सिर्फ हमने सिर्फ समझा है।
हम्म,
अब पैकेट ड्रॉप कब होता है, किस कंडीशन में होता है, वहां पे क्या चेंजेस हो जाते हैं कि पैकेट ड्रॉप कर देता है डिवाइस, राइट। तो जब मैं आपको सिक्योरिटी पढ़ाऊंगा इसमें, तो सिक्योरिटी के अंदर उस चीज को हम कवर करेंगे।
हम्म, हम्म।
ओके।
जी।
सर ये अ, जैसे हम अ, अभी आपने बताया टीसीपी यूडीपी, तो यूडीपी में हमारे जो डेटा है वो अनरिलायबल है और उसमें कोई भी करेक्शन नहीं होता। तो जो अ, हमारा सीआरसी रहता है तो वो फिर भी क्या उसका अ, अगर मान लीजिए कोई भी ड्रॉप आता है तो उसको भी वो काउंट करेगा या फिर जीरो रहेगा उसमें तब?
हम्म, नहीं नहीं नहीं, भले ही डेटा यूडीपी से चल रहा है, डेटा अगर इनकम्प्लीट है, बीच में कहीं ड्रॉप हो गया है, राइट, तो भी वो एंड यूजर तक तो डेटा पूरा कंप्लीट पहुंचाना ही है, भले ही यूडीपी हैंडल कर रहा है।
हम्म हम्म
तो वहां पे जो सीआरसी का जो काम हमने देखा था ओएसआई के दौरान, ट्रांसपोर्ट के दौरान, वो तो एग्जैक्टली कंप्लीट है। सिर्फ यूडीपी के अंदर क्या है, अगर किसी स्पेसिफिक रूट से डेटा ट्रेवल कर रहा है और वो रूट बंद हो जाता है, तो ये क्या करता है, दूसरा रूट फाइंड आउट करता है और दूसरे रूट को फाइंड आउट करके आपके डेटा को डेस्टिनेशन तक पहुंचाता है। इसी वजह से उसको रिलायबल का अनरिलायबल कम्युनिकेशन बोला है। अदरवाइज उसका कोई मतलब नहीं है कि मतलब ड्रॉप हो गया तो बीच में डिस्कार्ड हो जाएगा, ऐसा नहीं है।
तो वो सीआरसी काउंट में आएगा क्या सर फिर?
बिल्कुल आएगा, बिना सीआरसी के तो रिसीवर को पता कैसे चलेगा कि मेरे पास कंप्लीट आया है कि नहीं आया डेटा।
हाँ सर, मैं जरा एक्सप्लेन, मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूँ। जैसे कि कोई बैंकिंग साइट पे हम काम कर रहे हैं और हमने पेमेंट किया, मान लो वो यूडीपी है और यहाँ से डेटा एक बार चला गया और हमने उसको रिफ्रेश कर दिया तो कनेक्शन ब्रेक हो जाएगा, मेरे पास कोई कंफर्मेशन भी नहीं आएगा कि पेमेंट हो गया कि नहीं हो गया है। पर मान लो वो टीसीपी मतलब इसके थ्रू होता है, आईपी के थ्रू, टीसीपी के थ्रू होता है, तो वो वेट करेगा जब तक वहां से कंफर्मेशन नहीं आएगा। और मान लो कनेक्शन ब्रेक होता है तो वो फिर से नया कनेक्शन क्रिएट नहीं करेगा।
यस, वो नया कनेक्शन क्रिएट नहीं करता है, राइट। लेकिन सेशन एक्सपायर हो जाता है,
सेशन एक्सपायर लिख कर आएगा ना उसमें,
हाँ, सेशन एक्सपायर कुछ भी एरर दे देगा,
है ना। बट आपका जो भी डेटा ट्रांसमिट हो चुका है वो हो चुका है, लेकिन उसके फर्दर आगे कोई कम्युनिकेशन एस्टैब्लिश नहीं होगा।
वो हो चुका है। हम्म,
रिप्लाई नहीं आएगा, कंफर्मेशन।
जबकि हाँ, कोई रिप्लाई कोई कुछ नहीं आएगा। लेकिन अगर यूडीपी में होगा डेटा तो वहां पे कोई दिक्कत नहीं है, एक रूट फेल हो गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेशन आउट नहीं होगा, ये दूसरे सेशन क्रिएट कर दोबारा चालू हो जाएगा।
रिफ्रेश करने पे दोबारा चालू हो जाएगा वैसे मतलब।
Exactly, exactly.
Exactly, yes.
अ, एक और चीज़ है सर, अ, जो ओएसआई मॉडल है तो उसमें आपने बताया था कि फर्स्ट लेयर जो हमारी एप्लीकेशन लेयर रहती है तो वहाँ हमारे
हम्म हम्म सेवेंथ लेयर है my dear
सेवंथ लेवल, वो सेवंथ है, सेवंथ
हाँ सेवन्थ लेयर, ओके, तो सेवन्थ लेयर में जो हमारे अ, जितने भी पोर्ट्स हैं वो जनरेट होते हैं।
जी। हम्म
तो हाँ, तो
प्रोग्राम्स एप्लीकेशंस।
हम्म
जो भी हमारा डेटा है उसमें वो जो हमारे पोर्ट जनरेट होते हैं तो वो डेटा में जाते हैं। फिर उसके बाद आपने बताया था कि ट्रांसपोर्ट लेयर पे भी हमारे पोर्ट्स जो रहते हैं वो डिफाइन होते हैं।
डिफाइन नहीं होते, वो सिर्फ उसको आइडेंटिफाई करता है कि ये किस एप्लीकेशन से आया, वो उसको आइडेंटिफाई करता है, वो जनरेट नहीं करता। जनरेट तो तुरंत हो जाते हैं, जैसे ही आपने व्हाट्सएप ओपन करा तो पोर्ट उसके साथ में ओपन हो गया, जैसे ही आपने ब्राउजर ओपन करा पोर्ट ऑटोमेटिकली उसके साथ में ओपन हो गया। ट्रांसपोर्ट लेयर सिर्फ उसको डेटा को आगे ट्रांसमिट करने से पहले उस डेटा को आइडेंटिफाई करता है कि किस एप्लीकेशन से आया, किस पोर्ट से आया है, राइट।
तो जब हमारा एप्लीकेशन लेयर से जब प्रोटोकॉल्स पहले से डिफाइन रहते हैं और पोर्ट नंबर वो डिसाइड करता है, तो उसके बाद सेवन- जब हमारा ट्रांसपोर्ट लेयर पे आता है तो वो बस उसकी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है कि ये सोर्स डेस्टिनेशन कौन सा पोर्ट नंबर है।
Yes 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 कि आगे जाकर किस पोर्ट से आया है, अगर उसका रिप्लाई आएगा तो मुझे किस एप्लीकेशन को हैंड ओवर करना है।
ओके।
अगर आप लोग इसको चेक करना है तो यहाँ पे उसको क्या बोला जाता है, पीआईडी नंबर बोला जाता है। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा डिटेल्स के अंदर, ये you can see here it is PID, right.
हम्म।
ये देख सकते हैं, देख रहे हैं, ये देखो क्रोम के अंदर कितने सारे सेशंस क्रिएट हुए, ये सभी का देखो ये एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जनरेट हो रखा है, ये सारे पोर्ट नंबर्स हैं।
ठीक है, ये देखो, ये सारे पोर्ट नंबर्स यहाँ पे जनरेट हो रखे हैं। ठीक है जी, तो ये सारे यूनिक होते हैं। जब भी हम कोई नई एप्लीकेशन ओपन क्लोज करते हैं तो यहाँ पे ये पीआईडी के नाम से आता है विंडोज के अंदर में, राइट। लिनक्स के अंदर भी पीआईडी के नाम से आता है, और ओएस के अंदर बेसिकली पीआईडी के नाम से शो होता है, नेटवर्क के अंदर ये पोर्ट नंबर के हिसाब से शो होता है।
ओके।
मतलब मतलब एप्लीकेशन क्रोम ब्राउजर है वो 80 नंबर के पोर्ट पे काम करता है, उसमें हमने डेटा फीड किया, पर वो डेटा फीड होने के बाद जो सेशन क्रिएट होता है और ट्रांसपोर्ट लेयर के पास जब आता है तब वो उसको एक virtual virtual PID देता है।
specific port port number के से, यस यस, उसके से हिसाब उसको एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन के लिए भाई। अब देखो यहाँ पे अगर मैं ब्राउजर ओपन कर रहा है ना, अब यहाँ पे मैंने क्या कर रखा है, जूम ओपन कर रखा है, राइट।
हम्म
अब मैं यहाँ पे एक और टैब ओपन कर रहा हूँ, ब्राउजर तो सेम ही है मेरा, मैंने सिर्फ एक नया टैब ओपन करा। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, गूगल ओपन किया, एक और टैब ओपन करता हूँ और यहाँ पे मैं मेरी वेबसाइट ओपन कर लेता हूँ टीजीएम अकेडमी, ठीक है।
हम्म।
तो ये मैं डिफरेंट डिफरेंट पोर्ट इसके जो what you call the tab है उसमें मैंने डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट और अकॉर्डिंगली ओपन कर दिया। अब मैं गूगल पे गया और गूगल वाले टैब पे जाके मैंने यहाँ पे सर्च किया how to do digital marketing, और करके मैंने तुरंत एंटर करते से मैंने क्या करा, जूम वाले टैब पे क्लिक कर दिया।
हम्म।
तो you can see जो मैंने गूगल वाले टैब का जो डेटा है वो मुझे यहाँ पे दिखाई दिया क्या?
नहीं।
हम्म,
वो कहाँ पे दिखाई दिया? वो तो वही एग्जैक्टली वहीं पे ही है, राइट। तो ये के, अब सिस्टम को कैसे पता चलेगा कि मैंने इसी टैब के लिए ऊपर ये डेटा डिस्प्ले करना है? क्योंकि यहाँ से हमने जैसे रिक्वेस्ट सेंड करी तो डेटा बैक भी तो आया गूगल के सर्वर से, तो वापस आया जो डेटा वो कहाँ पे डिस्प्ले करना है। तो ये काम करने के लिए वो जो एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जो जनरेट हो रहा है, राइट, पीआईडी जिसको मैंने अभी आपको दिखाया यहाँ पे टास्क मैनेजर के अंदर, ये उसकी वजह से हो रहा है, ठीक है ना। नहीं तो क्या होगा, ये मिक्स मैच हो जाएगा। पहले जो पुराने ब्राउजर, सबसे पहले I don't know कि आप लोगों ने कब उस वक्त यूज किया कि नहीं, लेकिन जब हम स्टार्टिंग के अंदर ब्राउजर से इस्तेमाल करते थे तो एक ब्राउजर पे एक ही टैब होता था, मतलब दूसरा टैब ही नहीं होता था,
हाँ। विंडो
मल्टीपल विंडोज होते थे उसमें।
क्योंकि उस वक्त हाँ मल्टी मल्टीपल विंडो ओपन करनी पड़ती थी, क्योंकि जब भी हम दोबारा ब्राउजर ओपन कर रहे हैं तो उसके लिए फिर एक अलग से टैब ओपन हो, एक अलग से यूनिक आईडी क्रिएट होता था।
विंडो ओपन होते थे।
लेकिन जैसे टेक्नोलॉजी एडवांस हुई तो क्या हुआ, हम टैब क्रिएट करने लगे और टैब के लिए भी एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जनरेट होने लग गया, वर्चुअल पोर्टल उसका जनरेट होने लग गया। तो ये जो चीजें हैं ये टेक्नोलॉजी के अकॉर्डिंग यहाँ पे वेरी कर रही
अ, एक और क्वेश्चन है सर कि जब ट्रांसपोर्ट लेयर पे हमारे पोर्ट डिफाइन होते हैं कि इस पोर्ट से जाना है, तो नेटवर्क लेयर पे हमारी जो जो रूट है जो सिलेक्ट करना होता है तो वो नेटवर्क लेयर ही सिलेक्ट करता है।
यस, नेटवर्क लेयर ही सेलेक्ट करता है। बट इस क्वेश्चन को आप और अच्छे से डिटेल में तब समझेंगे जब हम राउटिंग स्टार्ट करेंगे, क्योंकि जब तक राउटिंग नहीं करेंगे आपको वो डेटा एक्चुअली कैसे, रूट कैसे फाइनल होता है, रूट में डेटा कैसे ट्रैवल करता है, राइट, वो कैसे होगा, तो वो आपको समझ में नहीं आएगा अभी, क्योंकि वो राउटिंग का पार्ट है। तो राउटिंग का पार्ट पे आने पे आपको ये जो अभी सवाल पूछा उसका आंसर आपको बहुत नीट एंड क्लियर मिल जाएगा।
हाँ, पर उसमें सर ऐसा है ना कि जो भी डेटा आया है ट्रांसपोर्ट लेयर के पास, वो जब नेटवर्क लेयर के पास जाएगा तो वो तो पहले से प्री डिफाइन है ही कि उसको कहाँ पे भेजना है, कौन से आईपी के पास जाना है।
Yes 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 yes, वो तो पहले से ही क्लियर हो जाता है, है ना।
हाँ हाँ हाँ।
लेकिन अभी बहुत सारी चीजें हैं जो अभी आपको कंफ्यूजन क्रिएट कर रही होंगी, क्योंकि उन उन चीजों को उन चीजों को हाँ नहीं, ये सारी चीजें, सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे जैसे आ, हम आगे बढ़े बढ़ते रहेंगे, ये सारे डाउट्स आपके क्लियर होने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है ना, क्योंकि वहां पे आपको ऑटोमेटिकली अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी।
नहीं नहीं अच्छा है सर, पर ये छोटे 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 डाउट क्लियर हो रहे हैं।
जैसे राउटिंग प्रोटोकॉल का मैंने बोला, अब नेटवर्क लेयर पे राउटिंग प्रोटोकॉल के साथ में कैसे रिलेशन है और कैसे ये सब डिसीजन होते हैं। सोर्स का तो चलो ठीक है, जिस पे आप ये जिस सिस्टम पे आपने वो काम कर रहे हो उसका तो चलो ठीक है मालूम है, लेकिन मुझे आपके सिस्टम का आईपी एड्रेस कैसे आ जाता है मेरे पास? मैंने आपको ईमेल सेंड करना है, मैंने तो आपका ईमेल आईडी लिखा,
हम्म।
हम्म।
लेकिन जैसे मैं सेंड करता हूं तो मेरे सिस्टम को कैसे पता चल जाता है कि आपका जो ईमेल, आपका जो भी सर्वर है उसका आईपी एड्रेस क्या है?
नेटवर्क लेवल पे।
नहीं, वो नेटवर्क लेयर की वजह से तो है, लेकिन उसके साथ में राउटिंग इंफॉर्मेशन जो है ना वो इंपॉर्टेंट है।
हाँ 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 ठीक है, ठीक ठीक।
तो वो जब हम राउटिंग पढ़ेंगे तब आपको ये और ज्यादा डीप डीपली क्लियर हो जाएगा, क्योंकि उस पर भी हम बहुत अच्छे से डिटेल में कवर करेंगे। ठीक है जी,
ओके
ठीक है।
और कोई सवाल?
No sir.
चलो ठीक है, आज इतना करते हैं। See you tomorrow same time.
ठीक है okay
Good night everyone.
Good night sir.
Right sir.
thank you.